आप में से काफ़ी लोग ऐसे हैं जो अब ये पूछ रहे होंगे कि भाई कितनी मेहनत करनी पड़ेगी हमें इस python ka chilla के अंदर, कितने घंटे हम काम करें। तो एक बात याद रखिए, हर बच्चे का इंटेलिजेंस लेवल डिफरेंट होता है, हर बंदे की समझने की ताकत डिफरेंट होती है, हर बंदे के ग्रैस्प करने की और प्रैक्टिस करने की जो स्टेमिना है वो डिफरेंट होता है। तो ये बहुत वेरिएबल चीज़ है। मैं अगर, अगर किसी को कहूँ कि सारे एक घंटा रोज़ाना बैठ के पढ़ो, ऐसा पॉसिबल नहीं है, और ये एक घंटे से आने वाली चीज़ भी नहीं है। तो इस वजह से I will tell you some ranges. वो रेंजेस कौन कौन सी है मैं अभी स्क्रीन आपके सामने शेयर करता हूँ। और हमारा जो क्वेश्चन है अभी का वो ये है, how much do you need to work. ठीक है, एक बात याद रखिएगा, मेहनत कभी रायगा नहीं जाती। Hard works always pay off, pays off. ठीक है, हार्ड वर्क जो होती है, मेहनत कभी रायगा नहीं जाती। अब आप सोच रहे होंगे कि मेहनत अगर रायगा नहीं जाती तो भाई कितनी मेहनत करें। तो ये मेरे पास एक छोटा सा प्लान है आपके लिए, अगर आप इसको फॉलो करेंगे you will see a huge thing going on during this course. पहला है दो से चार। अब आप सोच रहे होंगे दो से चार मिनट, नहीं, दो से चार घंटे एवरी वीक डे, यानी कि मंडे से फ्राइडे तक you should work starting from two hours to four hours including lectures. अब आप सोच रहे होंगे कि दो से चार घंटे में दो लगाऊं या चार लगाऊं, ये आप पे डिपेंड करता है आप कितनी जल्दी चीज़ों को ग्रैस्प करते हैं। एक बात याद रखिएगा, जो टास्क दिया गया है, जो असाइनमेंट दी गई है, उसको ऑन टाइम कंप्लीट करें and then it will be fine. वो दो घंटे में हो जाए, तीन में हो जाए, चार में हो जाए, एंड यूजुअली उसको ज़्यादा टाइम भी लगता है, उसको कंप्लीट करके सोना है आपने। ठीक है, सेकेंड थिंग इज चार से पाँच, चार से पाँच, चार से पाँच बजे नहीं है, चार से पाँच आपने घंटे देने हैं एवरी वीकेंड। ठीक है, एक तो उसमें हमारी क्लास होगी संडे को, उसके अलावा आपने चार से पाँच घंटे जो है वो एवरी वीकेंड लगाने हैं चीज़ों को समझने के लिए। अब आप सोच रहे होंगे कि ठीक है यार मैं इतना टाइम दे दूंगा, लेकिन still is it enough to grasp this much content in in upcoming days? उसकी मैं एक आपको प्लान बता देता हूँ। हमारी क्लास टाइमिंग्स कुछ इस तरीके से होंगे, और क्लास टाइमिंग और कितना आपने टाइम लगाना है, ये दोनों चीज़ें बहुत मैटर करती हैं।